Hello everyone and welcome back. So आज हम इस drama का लास्ट पार्ट एक्सप्लेन करेंगे। सो, अगर आपने अभी तक इसके बाकी के पार्ट्स नहीं देखे हैं, उसी सीधा लास्ट पार्ट देख रहे हो तो यार पहले उसके बाकी के पार्ट्स देखना बनता है। शिन अब काई को इग्नोर जो करने लगी थी, इसकी वजह से काई एकदम फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। इसके बाद वो शिन काफ़ी पीछे घूमता है कि आखिर भाई तेरी दिक्कत क्या है, मुझे इतना पसंद करती थी। तभी शिन कहती है क्योंकि मेरा इंटरेस्ट तुम में से बिल्कुल जा चुका है। इसके बाद जब भारी बारिश होने लगती है, जब शिन पूरी बरसात में अपना काम कर रही थी, तभी काई उसे प्रोटेक्ट करने के लिए उसके ऊपर छाता बन के खड़े हो जाता है। मतलब वो छाता नहीं बनता, अपनी जैकेट को छाता बना लेता है। इसके बाद शिन कहती है तुम्हें ज़्यादा ओवर रोमांटिक होने की ज़रूरत नहीं है, मैं सब कुछ खुद कर लूँगी। पर काई क्या वहाँ से जाता ही नहीं है, उसे शिन की हेल्प जो करनी थी, पर शिन कहाँ उसे भाव दे रही थी। शिन नहीं पर लियांग और म्याओ की जोड़ी तो काफ़ी अच्छी चली रही थी। इसके बाद लियांग म्याओ का हाथ पकड़कर भरी बारिश में उसे अपने साथ ले जाता है। इसके बाद अपना अम्ब्रेला थोड़ा नीचे कर लेता है क्योंकि म्याओ म्याओ थोड़ी शाय टाइप है, वो नहीं चाहती कि सबको पता चल जाए कि वो दोनों डेट कर रहे हैं, आखिर ये ऑकवर्ड रहेगा, लोग क्या क्या सोचेंगे। इसके बाद लियांग भी इस बारे में हाँ कर देता है और कहता है कि कोई बात नहीं, अगर तुम नहीं चाहती किसी को पता चले तो नहीं पता चलेगा। इसके बाद म्याओ और लियांग अकेले होते हैं। यहाँ पर लियांग की गलती से शूलेस खुल जाती है। जब म्याओ उन्हें बांधने के लिए होती है तो गलती से उसकी चिक पर उसे किस कर लेती है। तभी म्याओ उसे सॉरी बोलती है। तभी लियांग कहता है कि it's all right, after all हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है। इसके बाद वो खुद ही उसे किस कर लेता है और कहता है कि ये तो अब एक नॉर्मल बात होनी चाहिए। काई शिन को सच में काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लगा था because of शिन उसे इग्नोर जो कर रही थी। मतलब एक सिंपल सी बात, अगर तुम्हें ये चाहिए कि तुम्हारा क्रश तुम्हारे पीछे पीछे चले जाए, उसे इग्नोर करने लगो, मतलब इतना भी नहीं पर आशा ही छोड़ दे। अब सब लोग काई की तरह नहीं होते। इसके बाद काई म्याओ से हेल्प मांगता है कि क्या उसका एक फेवर करेगी। इसके बाद म्याओ भी उसकी हेल्प कर देती है। दरअसल शिन को जो डिलीवरी लेनी थी वो दरअसल पूरी काई ले लेता है। इसके बाद शिन को कोई भी दिक्कत नहीं होती, वो सारा काम अपनी आसानी से कर लेती है। बेचारा काई सारा काम खुद करता है। तभी म्यामा को देखते हैं यहाँ पर एक जूनियर जो कि म्यामा के पीछे ही पड़ा था। दरअसल उस म्यामा को काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग समझता है। इसके बाद वो हमेशा उसे पूछता रहता है कि आप ये कैसे करती हैं, ऐसे कैसे करती हैं। इसके बाद लियांग को इस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। तभी यहाँ पर यूए भी सारी बात समझ रही थी। तभी यहाँ पर जो ये चाओ रहता है वो भी इस बंदे से बात करता है और कहता है कि भाई तुझे मरने से डर नहीं लगता? तो वो कहता है क्यों, वो ना सीनियर कुछ ज़्यादा ही अमेजिंग है, इसलिए मैं उनकी तरफ अट्रैक्ट ही हो जाता हूँ। चाओ कहता है कि ठीक है भाई बचकर रहना, तेरे लिए सही नहीं है। इसके बाद जब वो म्यामा से चिपका ही रहता है तभी लियांग म्यामा को पकड़ता है, उसका हाथ पकड़कर उस पर एक हट बनाने लगता है और इसके बाद सारे कॉलेज को पता चल जाता है कि ये दोनों दरअसल डेट जो कर रहे हैं। इसके बाद वो बंदा भी कुछ नहीं कहता, वो कहता है कि कोई बात नहीं, लेकिन वो जूनियर को ज़्यादा ही ऑप्टिमिस्टिक था। वो कहता है कि वो लास्ट टाइम तक हार नहीं मानेगा, होप हमेशा बनी रहेगी। इनका रोमांस तो काफ़ी अच्छे से चल ही रहा था, हम साथ में स्पेंड करते हैं। इसके बाद ये दोनों मूवी देखने जाते हैं। यहाँ पर लियांग को हमेशा की तरह मूवी से एलर्जी होती है, पर फिर भी वो म्यामा के साथ मूवी देखने पहुंच जाता है। आखिर वो म्यामा को दुखी नहीं कर सकता था।
शिन अपने काम को लेकर यूनिवर्सिटी से बाहर जा रही थी और उसे उस जगह पर काफ़ी दिनों तक रुकना था। इसके बाद सभी को बाय बोलती है। जब काई ये बात सुनता है तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। तभी शिन कहती है ठीक है, मुझे तुमसे कोई मतलब ही नहीं है, भले तुम गुस्सा हो या फिर कुछ भी करो, मैं जा रही हूँ, जाकर ही रहूँगी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे गुस्सा होने से रुक जाऊँगी? तभी यहाँ पर काई और उनमें दोबारा लड़ाई हो जाती है। काई बेचारा अकेला बैठा था। तभी यहाँ पर लियांग आता है और वो म्यामो को बताता है तुम्हें नहीं लगता काई कुछ ज़्यादा ही डीपली काई शिन से प्यार करने लगा है? तभी म्याओ कहती है तुम्हें लगता है? तभी वो कहता है कि हाँ मुझे अच्छे से लगता है। इसके बाद वो काई से बात करता है कि तुम्हें क्या लगता है शिन तुम्हें नापसंद करती है? वो तुमसे कितना ज़्यादा प्यार करती है और वो तुमसे कितने सालों से प्यार कर रही है। भले वो थोड़ी नाराज़ है पर तुम्हें उसे मनाना चाहिए, इतनी जल्दी होप नहीं हारते यार, बी ब्रेव। कहता है कि हाँ ठीक है, मैं भी इसके बारे में सोचूंगा। जब शिन उस दिन जा रही थी तभी उसकी फ्रेंड कहती है कि तुम्हें थोड़ी टाइम रुकना चाहिए, शायद काई तुमसे मिलने आए। तो वो कहती है कि नहीं, वो और ज़्यादा वेट नहीं कर सकती। इसके बाद जब बस में चढ़ने के लिए होती है तभी काई उससे मिलने के लिए आता है। यहाँ पर वो शिन के लिए ढेर सारे गिफ्ट लाया था और उससे उसका पूरा बैग भर चुका था। इसके बाद वो शिन को ये सब देता है। उसके बाद वो उसे प्रपोज करता है कि I like you. तभी शिन उसे रिजेक्ट करती है और कहती है कि ठीक है, अगर तुम मुझे लाइक करते हो तो आई सिंसियरली रिजेक्ट यू। इसके बाद काई वाज लाइक के भगवान ये सब क्या कर दिया, मतलब जो लड़की मेरे पीछे कभी पागल हुआ करती थी आज वो मुझे रिजेक्ट कर रही है। इसके बाद शिन कॉन्फिडेंटली बस में एंटर कर जाती है। उसके बाद उसे उस डिलीवरी वाले बॉय से फ़ोन आता है और कहता है कि तुम्हें पता है कि एक बंदा तुम्हारे नाम पर काफ़ी दिनों से डिलीवरी ले रहा था और मुझे नहीं पता वो तुम्हारी इतनी हेल्प क्यों कर रहा है। तभी शिन को पता चलता है कि जो गिफ्ट उसके बैग में है दरअसल वो उसकी डिलीवरी के ही सामान है। इसके बाद वो सभी को ओपन करती है तो वो एग्जैक्ट वही सामान थे। इसके बाद वो कहती है कि हे भगवान, मैंने ये क्या कर दिया, जो बंदा मेरी इतने दिनों से हेल्प कर रहा है और जिस पर मेरे इतने सालों से क्रश था उसी को मैंने रिजेक्ट कर दिया। इसके बाद उसे इंस्टेंट रिग्रेट होने लगता है कि जिस बंदे को मैं हमेशा से पाना चाहती थी उसने मुझे प्रपोज किया and I was like I sincerely reject you. वाह क्या ज़िंदगी है मेरी, मतलब मैं इतनी ज़्यादा डम हो कैसे सकती हूँ, दिमाग पता नहीं कहाँ गया था उस टाइम। तभी वो कहती है कि अब मेरा इंस्टेंट रोने का मन कर रहा है बट मैं क्या करूँ, अब कुछ हो भी नहीं सकता। इसके बाद वो काई को कॉल करती है बट काई का फ़ोन फ़ोन टूट चुका था। इसके बाद वो किसी का भी फ़ोन नहीं उठा पा रहा था तो शिन का कैसे उठाता। इसके बाद काई को वो भी काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है बिकॉज़ शिन ने उसे रिजेक्ट तो कर दिया था। यूए भी फाइनली ये चाओ को काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लगी थी। इसके बाद वो ये चाओ के लिए रास्ते में खड़ी थी, तभी ये चाओ उसके पास आता है और कहता है तुम मेरे लिए वेट कर रही थी। तभी वो कहती है कि तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे लिए वेट करूँगी। तो वो कहता है कि हाँ तुम्हें तो पसंद ही नहीं है कि ना मैं तुम्हें फॉलो करूँ। तभी वो कहती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं तुम्हें नापसंद भी नहीं करती। इसके बाद ये चाओ इस बात पर ज़्यादा गौर नहीं करता। इसके बाद वो चला जाता है। यूए उसे ही देखी जा रही थी और कहती है कि सच में बंदा मुझे बहुत पसंद करता है तो इसे दूर नहीं जाने देना चाहिए। म्याओ म्याओ और लियांग दोनों को ही अब्रॉड जाने का मौका मिला था। इसके बाद म्याओ म्याओ इसके लिए काफ़ी एक्साइटेड थी और लियांग भी, बट लियांग अभी इसके लिए श्योर नहीं था। पता चलता है कि उसकी मॉम का जो लास्ट प्रोजेक्ट है वो अधूरा रह गया था और वो चाहता है कि उसे कंप्लीट करे। इसके लिए वो अब्रॉड नहीं आ सकता था। अगर वो अब्रॉड जाता तो उसकी मॉम का प्रोजेक्ट हमेशा के लिए बंद हो जाता। अब जो वो रीओपन हो रहा है तो वो उस पर काम करना चाहता है और सारा क्रेडिट अपनी मॉम को देना चाहता है। इसके बाद वो म्याओ से कहना चाहता था कि वो उसके साथ नहीं आ सकता, बट उसे ऐसा कभी मौका ही नहीं मिलता। इसके बाद म्याओ म्याओ अपना सारा सामान पैक करके अब्रॉड जाने के लिए तैयार हो जाती है और वो अब्रॉड जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी और वो ये भी चाहती थी कि लियांग उसके साथ चले। तभी लियांग भी उसे बताना चाहता था कि वो नहीं जाना चाहता, बट बेचारा बता नहीं पाता। इसके बाद अपने घर पर भी इस बारे में बात करता है। उसके डैड भी इस बात से राज़ी नहीं थे कि तुम अब्रॉड नहीं जा रहे हो, साथ में उसके टीचर भी। इसके बाद लियांग सभी को बात समझाता है कि वो अपने मॉम से काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है और वो उनके अधूरे हुए प्रोजेक्ट को पूरा करना चाहता है कि उसकी मॉम को उसकी मॉम का सपना साकार हो। इसके लिए उसके डैड भी इस बात को मान जाते हैं। यहाँ पर जब म्याओ म्याओ अगले दिन एयरपोर्ट के लिए निकलने के लिए होती है तो को कॉल करती है। यहाँ पर लियांग भी उसे दूर से देख रहा था, लेकिन वो म्याओ म्याओ के सामने नहीं आता। इसके बाद जब वो फ़ोन पर म्याओ म्याओ से कहता है कि तुम तुम जाकर प्लेन में बैठो और तुम अभी अब्रॉड चले जाओ, शायद मैं कुछ दिनों बाद आऊँ, देखिए मैं तुम्हारे बिना कहीं नहीं जा रही हूँ और तुम मेरे साथ चलोगे। इसके उनका फ़ोन कट कर जाता है। आफ्टर that Liang जब अकेला लाइन में स्विमिंग पूल के बैठा ही था, तभी म्याओ उसे मिलने के लिए आती है और वो अपनी फ़्लाइट मिस कर कर आई थी। मतलब फ़्लाइट अभी मिस नहीं हुई थी, अभी दो घंटे लेट थी। अब म्याओ म्याओ उससे बात पूछती है, पर लियांग उसे कोई भी बात नहीं बताना चाहता था और वो कहता है कि मैं अभी नहीं आ सकता और मैं शायद बता भी नहीं सकता कि किस लिए। म्याओ म्याओ अपनी सारी व्यथा सुना देती है कि वो उसे कब से पसंद कर रही है, उसने उसे कोई भी बात नहीं छुपाई, पर लियांग उसे बताना तक नहीं चाहता। इसके बाद क्या था, हार्ट ब्रेक हो जाता है। उसे लगता है शायद लियांग उसे पसंद ही नहीं करता, तभी तो वो उसे कोई बात बता ही नहीं रहा। यहाँ पर म्याओ म्याओ काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है। लियांग भी उसे बताना चाहता था, बट बता भी देता तो बंदे का क्या हो जाता, बताता ही नहीं है। इसके बाद म्याओ म्याओ गलती से पूल में गिर जाती है, तभी लियांग उसे बाहर निकलता है। तभी म्याओ म्याओ कहती है कि it's all right, मैं खुद चली जाऊंगी। आफ्टर that वो पानी में एकदम भीगी हुई टैक्सी में बैठती है और वापस एयरपोर्ट पहुंच जाती है। इसके बाद वो लियांग को कॉल भी नहीं करती और वो फाइनली अब्रॉड पहुंच जाती है। अब दोनों में कोई बात नहीं होती। यहाँ पर शिन भी वापस आ चुकी थी। यहाँ पर उसकी फ्रेंड उससे वीडियो कॉल करती हैं, तभी उन दोनों को भी पता था कि म्याओ म्याओ और लियांग का ब्रेकअप हो चुका है और ये दोनों शायद दूसरे से कभी ना मिले। यूही के डैड येचाओ को मिलने के लिए बुलाते हैं। यहाँ पर वो येचाओ से कहते हैं कि तुम मेरी डॉटर्स को पसंद भी करते हो क्यों नहीं, क्योंकि वो आजकल कंपनी में ओवर टाइम कर रही है, अगर तुम उसके सही में बॉयफ्रेंड होते तो वो तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करती। इसके बाद यूही को जब बात पता चलती है कि भाई उसके डैड येचाओ से मिलने के लिए गए हैं, इसके बाद वो भागकर येचाओ के पास आ जाती है और कहती है कि आज से वो ओवर टाइम नहीं करेगी, अपना सारा टाइम अपने बॉयफ्रेंड के साथ स्पेंड करेगी। इसके बाद उसकी कंधे पर से रख कर वहीं पर बैठ जाती है। तभी उसके डैड कहते हैं कि तुम एकदम शेमलेस हो क्या, मेरे सामने ही सब कुछ करोगी। तभी वो कहती है कि हाँ, वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ है तो आपको चले जाना चाहिए। इसके बाद उसके डैड सब कुछ समझ जाते हैं और कहते हैं कि अगर ठीक है, अगर तुम दोनों एक दूसरे को पसंद ही करते हो तो मैं क्या कर सकता हूँ, बल्कि अगर तुम उसे सच में पसंद करती हो तो उसके साथ रहो ना। तभी यूही कहती है कि हाँ, आज के बाद वो उसके साथ रहेगी हमेशा के लिए। तभी उसके डैड वहाँ से चले जाते हैं। तभी यूए भी फाइनली कह देती है कि वो उसे सच में पसंद करती है और ये सब वो प्रिटेंड नहीं कर रही थी। इसके बाद क्या था, ये चाओ खुश हो जाता है और उसके भी आफ्टर ऑल एक गर्लफ्रेंड बनी गई थी।
पूरे दस महीने बाद म्यामा अब्रॉड से वापस आ रही थी, तभी लियांग एयरपोर्ट पे जाता है। तभी वो उसे कहती है, क्या तुम पिकअप करने जा रहे हो? तभी वो कहता है कि हाँ। यहाँ पर जब लियांग वहाँ पर पहुँचता है तो म्यामा उसे देखती है और कहती है कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं आज आ रही हूँ? तभी वहाँ पर लियांग का क्लाइंट आ जाता है। दरअसल वो अपनी कंपनी के क्लाइंट को लेने के लिए वहाँ पर आया था, ना कि म्यामा को। मुझे भी एक पल ऐसा लगता है कि शायद लियांग और इन दोनों में सारी बात कन्फर्म हो चुकी है, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। इसके बाद म्यामा को रोना आ जाता है और कहती है कि ओह, ये तो इसे लेने आया था। बाद वो अपनी मॉम से बात करती है। तभी लियांग उससे कहता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा। तभी वो कहती है कि नहीं, इट्स ऑल राइट. तभी यहाँ पर लियांग का क्लाइंट है वो कह देता है कि हाँ, अगर तुम लियांग की दोस्त हो तो मेरी भी दोस्त हो, तो हमारे साथ चल सकती हो। उसके बाद लियांग म्यामा को उसके घर पर छोड़ता है। म्यामा की मॉम को तो यही पता था कि लियांग उसका बॉयफ्रेंड है। इसके बाद वो सभी का काफ़ी अच्छे से स्वागत करती हैं। यहाँ पर म्यामा की छोटी बहन लियांग को म्यामा के कमरे में ले जाती है और वो कहती है कि तुम सारा लगेज यहाँ पर रख दो। इसके बाद वो कहती है कि अगर तुम म्यामा का लगेज खोलने में मेरी हेल्प करोगे तो मैं तुम्हें एक सीक्रेट ड्रॉवर दिखाऊंगी। तो वो कहता है क्या? इसके बाद वो उसे वही ड्रॉवर दिखा देती है जिसमें म्यामा ने हाई स्कूल स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी में जो कोई भी चीज़ें उसे लियांग ने दी थी सब कुछ संभाल कर रखी थी। तभी लियांग ये देखकर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। यहीं पर म्यामा आ जाती है। उसके बाद वो लियांग पर गुस्सा होती है और साथ में अपनी छोटी बहन पर भी। इसके बाद लियांग कमरे से बाहर चला जाता है। तभी उसकी बहन से बात करने के लिए होता है। तभी वो कहती है कि तुम चुप रहो, मुझे पता है कि तुम्हारा मेरी सिस्टर से ब्रेकअप हो गया। इसके बाद वो लियांग को एक किक मारती है और कहती है कि अगर तुम्हारा उससे ब्रेकअप हो गया तो तुम्हें ऐसे जाना चाहिए, मैं तुम्हारी कोई नहीं लगती और मुझसे दूर रहो, मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगी। आफ्टर टेन मंथ काई और शिन को देखें तो अभी भी लड़ ही रहे होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि लाइब्रेरी में वो उससे दरअसल एक ही चेयर के लिए लड़ रहे थे और लाइब्रेरी में इतनी सारी चेयर खाली थी, बट दोनों को एक ही चेयर पर बैठना था। इसके बाद लड़ झगड़ कर काई वो काई वो चेयर ले ही लेता है। यहीं पर एक लड़की आकर काई को गिफ्ट देती है। तभी काई दौड़ कर उस गिफ्ट को वापस करने के लिए जाता है। यहाँ पर शिन भी उसके पीछे जाती है कि आखिर इस लड़की ने काई को गिफ्ट दी कैसे और ये उसे वापस करने के लिए क्यों जा रहा है। तभी वो उस गिफ्ट को वापस करता है और कहता है कि वो किसी और को लाइक करता है और वो लड़की दरअसल बैड टेम्पर्ड की है तो जल्दी गुस्सा हो जाती है और आई होप तुम इस बात को समझोगी। तभी वो लड़की कहती है कि ठीक है, आज के बाद कोई गिफ्ट नहीं देगी। यहीं पर शेन ये सारी बातें सुन रही थी। तभी वो शिन को देख लेता है और कहता है कि तुम बाहर निकल कर आओ। तभी शिन कहती है अच्छा तो मैं बैड टेम्पर्ड हूँ। तभी वो कहता है कि तुम्हें क्या लगता है वो लड़की तुम हो, ज़्यादा सपने मत देखो। तभी शिन वहाँ से चली जाती है। तभी यहाँ पर काई कहता है कि हे भगवान, मैं हमेशा लड़ता ही रहूँगा तो कभी प्यार का इजहार कब करूँगा। इसके बाद वो भागकर गार्डन में जाता है और कहता है कि तुम गुस्सा हो। तभी वो कहती है कि हाँ बिल्कुल गुस्सा हूँ। इसके बाद वो शिन को पकड़ता है और कहता है कि पागल, जिसे मैं लाइक करता हूँ वो तुम ही हो। इसके बाद उसे प्रपोज कर ही देता है। तभी वो कहता है कि मुझे आंसर चाहिए। तभी शिन कहती है कि मैं सोच कर बताऊंगी। तभी वो कहता है कि सोच कर नहीं, मुझे अभी चाहिए। तभी शिन कहती थी कि हाँ वो भी उसे लाइक करती है। इसके बाद ये दोनों भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन जाते हैं। और रही बात लियांग और म्यामा की, ये सबसे पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बने थे, पर एट लास्ट इनका ही रिलेशनशिप अधूरा सा रह गया।
इन पर वापस आए तो लियांग म्यामो के घर के बाहर उसका वेट करता है और उसे लाइट हाउस में मिलने के लिए बुलाता है। तभी म्यामो कहती है कि वो नहीं आएगी। तभी लियांग कहता है कि वो उसका वेट करेगा। इसके बाद म्यामा उससे मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर लियांग उसे काफ़ी अपनी मॉम की इमोशनल बातें बताकर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कर देता है। तभी म्यामा अभी तो कन्विंस नहीं होती। तभी लियांग कहता है कि अब मैं क्या करूँ। म्यामा वापस यूनिवर्सिटी जाती है। यहाँ पर वो सभी फ्रेंड से मिलती है और साथ में अपनी फैशन डिज़ाइनिंग डिपार्टमेंट के लिए एक सेलिब्रिटी से कम नहीं थी। यहाँ पर सभी उसके लिए ताली बजाते हैं बिकॉज उसने अब्रॉड जाकर काफ़ी ज़्यादा बुलंदियाँ हासिल जो कर ली थी। उसने काफ़ी सारी ड्रेस डिज़ाइन की थी। इसके बाद शिन काई से मिलने के लिए आती है और यहाँ पर काई बास्केटबॉल खेल रहा था। इसके बाद उससे दोनों बात करते हैं। तभी काई जब वापस खेलने के लिए आए तो यहाँ पर एक लड़का आकर शिन से बात करता है और वो उसे उसका वीचैट अकाउंट मांगता है और यहाँ पर काई उसके ऊपर बॉल फेंकता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उससे वीचैट अकाउंट लेने की, दरअसल वो मेरी गर्लफ्रेंड है। इसके बाद पूरे डिपार्टमेंट को ये भी पता चल जाता है कि दरअसल ये दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हैं। तभी शिन कहती है तो तुम्हें भी गुस्सा आता है। तभी वो कहता है कि हाँ बिल्कुल। इसके बाद वो वहाँ से बाहर निकलता है। तभी शिन उसे मनाने के लिए होती है और कहती है कि गुस्सा क्यों जाते हो। तभी उस काई कहता है कि तुम भी तो जाती हो ना। इसके बाद शिन उसे मनाती है। यहाँ पर काई उसका हाथ उल्ट करता है और कहता है कि अब ठीक है। यहाँ पर शिन कहती है कि नहीं, हाथ उल्ट करने में वो फीलिंग नहीं आती। इसके बाद काई उसे पहली बार किस करता है और कहता है कि शायद अब न्यू सी फीलिंग आई होगी। शिन शर्मा जाती है और कहती है कि हाँ अब न्यू फीलिंग आई। ये जो रिलेशनशिप में आने के बाद काफ़ी ज़्यादा खुश था। इसके बाद वो लियांग से कहता है कि तुम्हारी डेटिंग सबसे पहले ही स्टार्ट हुई थी और तुम अभी तक सिंगल हो, मतलब मेरी भी गर्लफ्रेंड है, काई की भी गर्लफ्रेंड है, बस बेटा तुम्हारी ही रहेगी। इसके बाद ये दोनों फ्रेंड मिलकर का दोनों फ्रेंड मिलकर लियांग को सजेस्ट करते हैं कि उसे क्या करना चाहिए। तभी यहाँ पर सभी अपने अपने ओपिनियन बताते हैं। चाओ कहता है कि बस तो तुम्हें एक काम करना है, शेमलेसली अपनी गर्लफ्रेंड से छिपा के जाओ, आफ्टर ऑल उसे तुम्हारी फीलिंग एक्सेप्ट ही करनी होगी। तभी लियांग कहता है कि बेहुदा, मैं नहीं मान सकता। तभी काई अपना ओपिनियन बताता है और कहता है कि ठीक है तो तुम उसे लड़ते ही रहो, मतलब उसे गुस्सा कर दो और गुस्सा होगे फिर उसके बाद वो तुम्हें मनाएगी या फिर तुम उसे मनाओगे, तो इट्स अ बेस्ट आइडिया। एक बात और, म्यामा तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड है, उसे इमोशनल करोगे और अच्छी अच्छी बातें बताओगे तो पक्का वो मान जाएगी। तभी लियांग कहता है कि ठीक है, वो सब कुछ ट्राई करके देखेगा। इसके बाद वो म्यामा को पूरे दिन फॉलो करता है, जिस जगह म्यामा जाती है उस जगह जाता है, बट ये तरीका काम नहीं आता। इसके बाद यूए के कहने पर वो म्यामा को सरप्राइज गिफ्ट देता है। यहाँ पर म्यामा वो गिफ्ट एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद लियांग फाइनली उसे लाइट हाउस में मिलने के लिए बुलाता है। यहाँ पर वो फाइनली उसे सारी बात बता देता है कि उस दिन वो अब्रॉड जाने के लिए तैयार क्यों नहीं था और उसकी फैमिली प्रॉब्लम और अपने मॉम के सपने और ख़ुद के सपने पूरे करने के लिए उसे अब्रॉड जाना सही नहीं लगा, इसीलिए वो नहीं गया। तभी मैमा कहती है अगर तुम उस टाइम मुझे ये सब बता देते तो शायद हम दस महीने अलग नहीं रहते। इसके बाद इन दोनों में फाइनली पैचअप हो जाता है और इसके बाद इन दोनों की डेटिंग स्टार्ट हो जाती है। जब ये दोनों वापस अपने घर पर आ रहे थे तभी यहाँ पर म्यामा की मॉम इन दोनों को साथ में देख लेते हैं। इसके बाद लियांग म्यामा की फैमिली से अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाता है। मॉम और उसकी सिस्टर को तो लियांग पहले से पसंद था और इसके साथ उसके डैड भी इन दोनों के रिलेशनशिप को अप्रूव कर देते हैं।
और इसी के साथ इस drama की हैप्पी हैप्पी एंडिंग होती है। इस ड्रामे में सभी के पार्टनर तो उन्हें मिल ही गए थे, सेकंड लीड का कोई चांस ही नहीं था। अगर काई की बात करें तो काई को शनि मिल गई थी, येचा को यूए मिल गई थी और लियांग की तो म्यामा थी। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट drama के साथ।